हे गाइस, अगर आप गेट 2021 की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप सबके लिए बड़ी अपडेट है। Unacademy द्वारा आप सबके लिए फिर से GATE all India mock test यहाँ पे लॉन्च कर दी गई है। आपके कोई भी ब्रांचेज हैं, mechanical, electrical, chemical, civil, EC and C S N I T does not matter, आप सबके लिए टॉपिक वाइज यहाँ पे जो है वो क्रिएट किया गया है। फ्री, बिल्कुल फ्री लाइव टेस्ट है, फ्री आप लगा सकते हैं, इसके लिए कोई भी पेड चार्ज नहीं है। यही नहीं गाइस, ये Unacademy के टॉप एजुकेटर द्वारा तैयार किया गया and new syllabus and exam pattern को देखते हुए ये क्रिएट किया गया। तो गाइस आप एनरोल कर सकते हैं, जो डेट दे सकते हैं 29 नवंबर 2020 को ये लाइव होने जा रही है और यहाँ से आप मॉक टेस्ट लगा के अपने प्रिपरेशन को काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव व्यू में ले जा सकते हैं, प्रिपरेशन हाई कर सकते हैं। यही नहीं गाइस, अगर All India रैंक आपके एक से लेकर फाइव तक आती है तो यहाँ पे प्राइस भी अर्न कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मैक्सिमम यहाँ पे फाइव थाउजेंड का यहाँ पे प्राइस रखा गया है विथ एग्जिटिंग अमेजन वाउचर। तो ज़रूर एनरोल करें, सारी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। चलिए let's crack it. Hey guys, welcome to Success Dilip, मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों आज जो इस वीडियो में न्यू रिक्रूटमेंट की मैं डिस्कस करने जा रहा हूं वो वैकेंसीज आपकी आउट की गई है AAI से, यानी कि airport authority of India limited से। वेरियस पोस्ट आपके जूनियर एग्जीक्यूटिव एंड मैनेजर की पोस्ट पर तीन सौ अड़सठ पदों के लिए बम्पर वैकेंसीज निकाली गई है, जिसे कि All India के कैंडिडेट यहां पर अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए गाइस, Official Notification के जरिए फुल डिटेल्स की जानकारी इस वीडियो में देखने वाले हैं। साथ में ही जानेंगे कौन कौन से लोग इसे एलिजिबल अप्लाई करने के लिए, कौन कौन सी पोस्ट पर कितनी पोस्ट पर वैकेंसीज आउट की गई है, एज लिमिट क्या रहने वाला, सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, इसका फॉर्म आपको कैसे फिल करनी है और सबसे बड़ी बात यहाँ पे जॉब लगने के बाद आपको इन हैंड सैलरी कितनी मिलेगी। चलिए स्टार्ट नाउ. इससे पहले मैं बता दूं, चैनल पे आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल कर लें ताकि इसी तरह गवर्नमेंट जॉब की अपडेट। तो गाइस ये रही Official Notification, आप देख सकते हैं एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया, जिसे कि भारतीय विमानपत्तनम प्राधिकरण के नाम से जानते हैं इन हिंदी में, और ये न्यू दिल्ली से वैकेंसीज आउट की गई है। तो जितने भी कैंडिडेट का होपफुली सिलेक्शन होगा यहीं पर पोस्टिंग होने वाली है। Recruitment of manager and junior executive in various discipline, advertisement number zero five oblique two thousand twenty. बड़ी बात यह है गाइस, यहाँ पर एग्जाम्स जो आपकी होगी ऑनलाइन सीबीटी, उसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं रखा गया है और यहाँ पर फाइनल ईयर के लोग अप्लाई कर सकते हैं। हो सके मैं भूल जाऊँ इसलिए मैं पहले बता दे रहा हूँ। चलिए पोस्ट वाइज की मैं बात करूँ तो नेम ऑफ पोस्ट बात करें, सबसे पहले मैनेजर फायर सर्विस की पोस्ट है, जिसमें से B B tech degree in fire engineering, mechanical engineering या फिर ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग वाले अप्लाई कर सकते हैं। एक्सपीरियंस रखा गया है five year work experience in executive cadre in the field of fire service में होनी चाहिए। टोटल पोस्ट 11 पोस्ट पर वैकेंसीज आउट की गई है। नेक्स्ट आपका मैनेजर टेक्निकल में है, B B tech degree in mechanical और ऑटोमोबाइल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। इसमें भी पाँच साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। कोई भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट हो आप अप्लाई कर सकते हो। दो वैकेंसीज है। Junior executive air traffic control की मैं बात करूं तो यहाँ पर सिंपली बैचलर डिग्री वाले of three years science BSc with physics and mathematics या फिर आपने bachelor degree engineering in any discipline जिसमें से फिजिक्स एंड मैथमेटिक्स है सब्जेक्ट है तो आप अप्लाई कर सकते हो। बीएससी वाले यहाँ ज़रूर अप्लाई कर सकते हैं, तो ध्यान दीजिएगा। इसमें भी कोई एक्सपीरियंस नहीं है और सबसे ज़्यादा वैकेंसीज आपके लिए दो सौ चौंसठ पदों के लिए इसी में निकाला गया है, तो काफ़ी अच्छी बात है। जिसमें सबसे ज़्यादा वैकेंसीज है, कोई एक्सपीरियंस नहीं है, अप्लाई कर सकते हैं। और ध्यान दीजिएगा बी बीटेक वालों के लिए कोई भी गेट नहीं यहाँ पे मांगा गया है, विदाउट गेट एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। और साथ ही फाइनल ईयर भी एलिजिबल है। जैसे कि आप लास्ट सेमेस्टर में हो, अगले एग्जाम आपकी 2021 में होने वाली है, यू आर एलिजिबल अप्लाई कर सकते हो। जूनियर एग्जीक्यूटिव एयरपोर्ट ऑपरेशन के लिए मैं बात करूं, यहां पर भी graduate in science and MBA of two year duration या फिर बैचलर डिग्री इन इंजीनियरिंग में है, कोई भी आपकी डिग्री हो इंजीनियरिंग बैचलर में तो आप अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर भी कोई एक्सपीरियंस नहीं है। 83 वैकेंसीज आउट की गई है, तो काफ़ी अच्छी पोस्ट पर वैकेंसीज है ये सब में गाइस। यहाँ पर कोई एक्सपीरियंस, बिना एक्सपीरियंस का अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट है जूनियर एग्जीक्यूटिव, इसमें टेक्निकल की, तो इसमें बी बीटेक वाले ही एलिजिबल है, मैकेनिकल या फिर ऑटोमोबाइल, इसमें भी नो एक्सपीरियंस है। आठ वैकेंसीज टोटल आउट की गई। और यहाँ पे एक आपका रिस्ट्रिक्शन है गाइस, जितने भी कैंडिडेट अप्लाई कर रहे हैं सिक्सटी परसेंट मार्क्स मिनिमम उसका होना चाहिए, नहीं तो आप अप्लाई नहीं कर सकते हो, ध्यान दीजिएगा इसमें। और यहाँ पर मैं बात करूँ कुछ विकलांगता की दी गई है, वो आप ज़रूर चेक कर लें। एज लिमिट की मैं बात करूँ तो मैनेजर में अप्लाई कर रहे हैं, मैक्सिमम थर्टी टू ईयर्स रखा गया है और कट ऑफ ऑफ एज तीस नवंबर को रखी गई है। जूनियर एग्जीक्यूटिव में अप्लाई कर रहे हैं किसी भी पोस्ट में, मैक्सिमम ट्वेंटी सेवन ईयर आपकी एज रखी गई है, कट ऑफ डेट एकदम सेम है। इसमें से एस टी एस सी वालों को थ्री इयर्स का रिलैक्सेशन मिलेगा, सॉरी एस टी एस सी वालों को फाइव ईयर, ओ बी सी वालों को आपको थ्री इयर्स का रिलैक्सेशन मिलेगा। जब इसमें जॉब लगेगी गाइस एक अच्छी खासी सैलरी मिलेगी। मैक्सिमम आप देख सकते हैं मिनिमम कम से कम बारह लाख आपको मिलेगी जूनियर एग्जीक्यूटिव में पर सीटीसी यानी पर एनम, और अठारह लाख आपको मिलेगी मैनेजर की पोस्ट पर। अगर वहीं पर इनहैंड सैलरी की मैं बात करूं तो जूनियर एग्जीक्यूटिव में चालीस हज़ार मिलेगी और यहाँ पे साठ हज़ार मिलेगी मैनेजर की पोस्ट पर। ये मिनिमम इन हैंड सैलरी है फर्स्ट में, तो काफ़ी अच्छी बात है। सैलरी एक बहुत ही अच्छी खासी आपको पैकेज में मिल रही है और कई सारे अलाउंस आपको इसमें दी जाएगी। सिलेक्शन प्रोसेस की मैं बात करूं तो सिलेक्शन आपका ऑनलाइन होगा। ऑनलाइन की क्या सिलेबस है ये डिफाइन नहीं किया गया है, लेकिन ऑनलाइन एग्जाम होगा जिसमें कि आपके लिए कोई भी जो नेगेटिव मार्किंग है वो सब नहीं रखा गया है। कैसे क्या हो गया, अगर इसकी अपडेट आती है तो इसकी मैं वीडियो बना दूंगा और होपफुली आप ज़रूर चेक करते रहिएगा वेबसाइट। इसका ऑनलाइन फॉर्म आपको फिल करनी है, जिसके लिए एप्लीकेशन फ़ी लगने वाला है वन थाउजेंड रुपी। एप्लीकेशन फ़ी काफ़ी ज़्यादा लग रहा है।
रुपये जो है वो आपको जनरल ओबीसी वालों को ही लगेगा, ओनली मेल का वन थाउजेंड। और अगर आप एस टी एस सी हैं और सभी कैटेगरी के फीमेल कैटेगरी का वन सेवेंटी रुपी फीमेल जो कि लग रहा है। पीडब्ल्यू कैंडिडेट या फिर अगर ए ए आई यानी कि airport authority of India limited से आपने अप्रेंटिसशिप किया है तो अप्लाई करेंगे तो उसके लिए कोई भी चार्ज आपको नहीं लगने वाला, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अप्लाई कर सकते हैं। इसकी फॉर्म कैसे फिल करनी है इसके वीडियो मैं ज़रूर बनाऊंगा गाइस, आप ज़रूर कमेंट कीजिएगा आप वीडियो चाहते हैं तो। लेकिन इसकी फॉर्म लिंक अभी ओपन नहीं है, फॉर्म लिंक आपका स्टार्ट होने जा रहा है यहाँ पर पंद्रह दिसंबर दो हज़ार बीस को, तो अभी टाइम है। और जितने भी कैंडिडेट फॉर्म फिल की वीडियो चाहते हैं कमेंट हमें ज़रूर करें। ऑनलाइन जो लास्ट डेट रहेगी चौदह जनवरी तक रखी गई है। तो होपफुली गाइस यही जनरल इन्फॉर्मेशन है, आप समझ चुके होंगे। सावधानीपूर्वक आप फिर से रीड करना चाहते हैं नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा। वीडियो आपको पसंद आई हो लाइक करें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।